नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने ओपो मिरोर 5S या फिर किसी भी ओपो मोबाइल में इंसफिशेंट स्टोरेज प्राब्लेम को कैसे आप सॉल्फ कर सकते हो यहां पर देखिए दोस्तों क्या होता है कि हम अपने मोबाइल में जो है हमारे पास जो है 6GB या फिर 12GB या फिर 34GB का जो है हमारे पास स्टोरेज रहता है लेकिन यहां पर स्टोरेज जो है हमारे पास इतना होने के बावजूद हम कम एप्लिकेशन चलाने के तो दोस्तों चली बिना देर के वे शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले आपको बता दू कि दोस्तों यह दे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजे, साथी साथ बेल आइकों को भी दबा देना और इस वीडियो को कि दोस्तों हम अपने मोबाइल में जो है, हमें पता भी नहीं चलता है, और हमारे मोबाइल के इन्बियूड सौफ़ेर से ही क्या होता है, कि कभी-कभी बहुत सारे डुब्लिकेट फाइल क्रियेट हो जाता है, हमने फोटो कोई खीचा, फोटो का डुब्लिकेट बन जाता है, कभी कोई डुब्लिकेट बन जाता है, वीडियो डुब्लिकेट बन जाता है, ठीक है, उसके वज़े से यहाँ पे 30% स्टोरेज वो बिना मतलब के खाके रहता है, ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों आपको यह एप्लिकेशन डाउनलोड करना है, और इसे ओपन करना है, ठीक है अब भी दोस्तो यह application के जरीए से भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते हैं परीकों के साथ स्धाथ बनका यापको क्या करना है इसके बातम क्या क्या कि अंदर इसके बाते सिस्टम के अंदर इमेज्यों फोक्रिक आया बेग सकते हैं आप इसके नो चुका है अभी दूस्तों यहाँ पे देखेगा कितना सारा duplicate file पड़ा हुआ है मेरे यहाँ पे आप देख सकती हो ठीक है अभी देखे यहाँ पे 180 file पड़ा हुआ duplicate आप सोच के देखे एक file यदि 10 MB का रहेगा तो आप सोच के देखे यहाँ पे 180 file कितना होगा 1 1.8 GB का आपके अंदर में फाल्टू का space जो है वो खाके रखाया अभी आपको क्या करना है यहाँ पे डिलेट नाव पे आपको क्लिक कर देना है ठीक है यहाँ पे डिलेट नाव पे क्लिक करना है are you sure confirm कर दीजे ओके तो आपका जितना भी duplicate file है वो डिलेट हो जाएगा ठीक apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है अभी क्या होता है कि दोस्तो हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते है heavy application जैसे की हो गया facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तो हमारा जो है data जो है हम search करते है login वगरा करते है तो वो सारा details save होके रहता है ठ चला गया तो आप देख सकती कि 417 total यहाँ पे MB यह मतलब लेके रखा है ठीक है अभी इससे हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पे click करना है और उसके बाद में यहाँ पे दोस्तो आपको clear कर देना है अभी clear करने के बाद में क्या होगा कि दोस्तो आप देख सकते 129 पे आ चुका है ठीक है तो दोस्तो यहाँ पी कम से कम 300 MB आपका बच चुका है तो यह करने के बाद सिर्फ इतना ही है कि आपका Facebook logout हो जाएगा आपको re-login करना होगा तो दोस्तो यह एक तरीका है एक एक one by one करके आप यह data clear कर सकते है हर application का ठीक है अभी third option क्या है कि दोस्तो यह सारे करने के बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना mobile last option यह है कि आप अपना mobile को reset कर सकते है reset करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेंगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाए था दोस्तों मैंने आपको बता दिया तो उम्मिद करता हूँ आपको वीडियो पसंदा आयोगा